हेलो दोस्तों मैं हम आमित और जेश्ट वीग इन एपिजोड में आपका स्वागत है और दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं OnePlus के बारे में वेल OnePlus को इंडिया में डिश्ट कौन नहीं जानता है अगर हम बात करते हैं Android ecosystem की तो वहाँ पर OnePlus और Samsung दोनों लीड करते हैं और आप ऐसे काफी लोग भी यूज कर चुके होंगे कोई नो कोई वन प्लस के डिवाइस कुट भी थे स्मार्ट वाच एरबड्स या फिर स्मार्ट फोन लेकर आज निगल कर आ रहे हैं वह लोग प्लान कर रहे है एलेक्रिक वेहिकल इंडिस्ट्री के अंदर एंटर करने की हाला कि 2019 में वन प्लस ने एक जोग की तरह मदब उनकी जोग की तरह मुझा था कि वो लेकर आ रहे हैं वापकार जहां पर आपको फीचर एस्ट्रिक फीचर मिलेंगी जैसे कि स्मार्ट फोन के बार स्वाइप कर कि उनका नया सब ब्रैंड इसका नाम होगा one plus life बेसिकली one plus life के अंधर आपको बेखने मिलेंगी electric scooter a टुविलर्स त्रीविलर्स और even four wheels three wheels का अ्टमुझे मुझे कम चांस लगते लेकिन four wheeler मतलब टेसला कार की तरह यहां पर फोकस हो सकता है and definitely मुझे लगता है कि जितने भी technology-based companies है सारे के सारे down the line future में electric vehicles की तरफ जाएंगे ही जाएंगे क्योंकि as of now उनको शुरुवात करनी है और आने वाले दो साल तीन साल तक उनने टाइम मिलेगा संपर प्लेश्फ करने के लिए पार्टनर्स के साथ मार्टनिंग करनी करी और तीन-चार साल के बाद उनको लांच कर सकते हैं यहां पर बात करते हैं तो जो ट्रेड मार्ट है इंप्र मार्त बात यह कि इस यह आँ पर आपर काफी इंट्रेसिंग है कि यहां पर कोई डीटेल सो नहीं है बडिन ओर आएम एक्साइट क्योंकि यहां पर जो कन्वेंशनल कमनीज है जैसे बजाज हो गया हो गया हो गया हीरो हो गया या फिर टीविस हो गया यह सब अब बात करते हैं एलेक्रिक वेहिकल्स की तरफ उन्हें सिर्फ कोई भी एक रगल गारी को निकालनी है एंजिन के बदले में यहां पर पेट्रोल अब डीजल इंजिन के बदले में एलेक्रिक बैटरी बेजट सेटप पुरा करना है थोड़ा सा मैनत लगे का बदेन बहुती इंट्रेसिंग फ्यूचर है तो आप लोगों अगले वीडियो में तब तक के लिए बुट बाई